हेलो दोस्तों, welcome to shashankvishwakarmaacademy। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो ऑप्शनल पेपर है ऑब्जे योगा उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि आप लोगों के क्वेश्चंस अच्छे से सॉल्व हो सके, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले कि 1 से लेके, अ, आपके 210 तक के क्वेश्चंस हो चुके हैं और टोटल हम लोग 470 प्लस क्वेश्चंस योगा में सॉल्व करने हैं हम लोग को, ठीक है। तो देखिए इनको मैंने 7 पार्ट्स में मतलब कि 7 वीडियो में कंप्लीट करा है। अब जो आज का है वो 8 वीडियो है और इस पे हम लोग 211 से लेके 240 तक के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन जो हमारा दिया गया है, हाँ, हठ योग प्रदीपिका की रचना किसने की है? पहले ही क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। पतंजलि, घेरंडा, स्वा, स्वात, ता, स्वात्मा राम ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है, स्वात्मा राम ने। फिर है क्वेश्चन नंबर 212, योग शब्द की व्युत्पत्ति संस्कृत के किस शब्द से हुई है? युग से, युगे से, यु-, युज से या फिर युजे से? तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, युज से हुई है। फिर है क्वेश्चन नंबर 213, ईशावास्योपनिषद के अनुसार कौन सा अभ्यास अमरता की ओर ले जाता है? ऑप्शन दिया गया है वैराग्य, विवेक, विद्या या फिर विषय। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, विवेक। फिर है क्वेश्चन नंबर 214, कपो, अ, कठोपनिषद के अनुसार योग की परिभाषा है मन की शान, मन की नियंत्रण, ज्ञानेंद्रियों, मन और बुद्धि का नियंत्रण, या फिर ज्ञानेंद्रियों और बुद्धि पर नियंत्रण, या फिर शरीर और मन पर नियंत्रण। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ज्ञानेंद्रियों और मन और बुद्धि पर नियंत्रण। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 215, पतंजलि के अनुसार दुखों को खत्म करने का समाधान क्या है? समाधि, ध्यान, क्रिया योग या फिर विवेक ख्याति। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, विवेक ख्याति। <clears throat> फिर है क्वेश्चन नंबर 216, इनमें से कौन से क्षेत्र क्षेत्रज्ञ को प्रदर्शित करता है? प्रकृति एवं पुरुष, आत्मा और ईश्वर, माया और ब्राह्मण, या फिर जगत और जीव।
तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, प्रकृति, प्रकृति और एवं पुरुष। फिर है पतंजलि योग सूत्र में कितने अध्याय हैं? चार हैं, सॉरी तीन हैं, चार हैं, दो हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, चार अध्याय हैं। फिर है योग दर्शन पर बुनियादी पुस्तक कौन सी है? ठीक है, पुस्तक वाले अलग कर लीजिए, अलग क्वेश्चन। हठ योग प्रदीपिका, घेरंड, घेरंड संहिता या फिर पतंजलि योग सूत्र या फिर शिव संहिता। तो देखिए योग पे पुस्तक तो एक ही है, पतंजलि योग सूत्र। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर है 219, संस्कृत शब्द वेद की उत्पत्ति मूल शब्द विद से हुई है, जिसका अर्थ होता है समझना, देखना या फिर जानना या फिर सुनना। तो इसका आंसर हो जाएगा जानना। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही है। फिर है क्वेश्चन नंबर 220, वेद के छह तकनीकी विषयों को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संहिता कहा जाता है, वेदांग कहा जाता है, ब्राह्मण कहा जाता है, फिर अरण्य कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, वेदांग बोला जाता है। फिर है योग कर्मशु डैश डैश डैश, इस पे बताना है कि कौन सा इसका सही आंसर है। ऑप्शन दिया गया है निश्चलम, चलम, कौशलम या फिर फलम। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, कौशलम। फिर है क्वेश्चन नंबर 222 और इसमें है निम्नलिखित में से कौन सा प्राणायाम सूक्ष्म शरीर को शुद्ध करता है? उज्जयी, नाड़ी शोधन, सूर्य भेद भेद और या फिर मूर्छा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन से नाड़ी शोधन। ठीक है, नाड़ी शब्द की उत्पत्ति नार शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है बहना और फूंक मारना, दौड़ना या फिर ले जाना। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन बहना। फिर है क्वेश्चन नंबर 224, पतंजलि योग सूत्र में योग को परिभाषित किया गया है। संस्कृत में पूरा पूरा शब्द है, आप लोग देख लीजिए। युजते अनेत इति योग या फिर योग चित्रवृत्ति निरोध या फिर मन मना प्रसन्ना उपाय योग और फिर योग कर्मशु कौशलम। संस्कृत नहीं आती, आप लोग देख लीजिएगा।
कब पढ़ी थी संस्कृत? बहुत पहले पढ़ी थी, ध्यान नहीं। हाँ, तो इस पे इसका जो आंसर है वो हो जाएगा बी ऑप्शन, योगा चित्तवृत्ति निरोधा। ठीक है, फिर इसके बाद दिया गया है 225, खाली स्थान भरें, डैश में विवेक का रास्ता है, राजयोग, ज्ञान योग, भक्ति योग या फिर कर्म योग। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ज्ञान योग। ठीक है, फिर है निम्नलिखित में से किसमें तीन मुख्य गुण अर्थात सत्व, रजस और तमस होते हैं? पुरुष में, प्रकृति में, महत में या फिर माया में। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, पुरुष में होते हैं। फिर है खालिस्तान में डैश महाभूत अनन्मय कोश का शकल घटक होता है, पृथ्वी, जल, अग्नि या फिर वायु। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, पृथ्वी। फिर है निम्नलिखित में से कौन सा कार्यवाही का अंग, ये तो अलग ही कर लीजिए क्वेश्चंस, कार्यवाही का अंग पृथ्वी तत्व का प्रतिनिधित्व करता है। तो ऑप्शन हो जाएगा जननांग, गुर्दा या फिर पैर या फिर हाथी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, पैर। फिर है क्वेश्चन नंबर दो सौ उनतीस, इसमें है निम्नलिखित में से कौन हमारी चेतना की एक अवस्था है? श्रुति, स्वप्न, स्मृति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, स्मृति। फिर है निम्नलिखित में से कौन पवित्रता के गुण को प्रदर्शित करता है? सत्व, रजस, तम, तमस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, सत्व। फिर है रिक्त स्थान की पूर्ति करें, डैश हमारी दुखों का कारण है, अभ्यास, अविद्या, वैराग्य या फिर अ, अविरति। तो इसका हो जाएगा बी ऑप्शन, अविद्या। फिर है क्वेश्चन नंबर 232 और इसमें दिया गया है मन को किसी वस्तु, चित्र, ध्वनि अथवा विचार पर टिकाए रखना और केंद्रित करना कहलाता है। ऑप्शन दिया गया धारणा, ध्यान, समाधि या फिर प्रत्याहार। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ध्यान। फिर है क्वेश्चन नंबर 233 और इसमें है आज्ञा चक्र की स्थिति है, कौन सी स्थिति हो जाएगी? सिर के शीर्ष पर, बाहों के बीच में या फिर गले के आधार में या फिर हृदय। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन से बाहों के बीच में। फिर है प्राण का प्राथमिक कार्य है श्वसन, पाचन, उत्सर्जन या फिर परिसंरचना।
तो इसका आंसर हो गया ए ऑप्शन से श्वसन। फिर है निम्नलिखित में से कौन हठ योग के अनुसार सर्वश्रेष्ठ आसन है? सिद्धासन, सिंहासन या फिर पद्मासन या फिर भद्रासन। हठ योग के अनुसार इससे बोला गया है सर्वश्रेष्ठ आसन कौन सा है? तो 235 का answer number option number B हो जाएगा सिंहासन। फिर है मिताहार को परिभाषित किया जाता है केवल से अनुकूल भोजन, केवल से मधुर भोजन, अनुकूल एवं से मधुर भोजन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन से केवल अनुकूल भोजन। फिर है भोजन करने के उपरांत कौन सा आसन कर सकते हैं? सिद्धासन, सिंहासन या फिर स्वास्तिक आसन या फिर ब्रजासन। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से वज्रासन, ठीक है। फिर है क्वेश्चन नंबर 238 और इसमें दिया गया महर्षि पतंजलि के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प क्लेश नहीं है? अविद्या, राग, द्वेष या फिर अभ्यास। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन अभ्यास, ठीक है। फिर है पतंजलि योग सूत्र में वृत्ति। देखिए ये जितने छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं ना काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और इसके क्वेश्चन आने की संभावना पूरी पूरी रहती है, क्योंकि ऐसा होता है ना ये बीच में रहते हैं क्वेश्चंस। आप लोगों ने खुद ही देखा होगा कि ये बीच में ही आपको ऐसे वर्ड्स मिल जाएंगे, फिर इसके आपको मीनिंग भी पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इस पर दिया गया पतंजलि योग सूत्र में वृत्ति का शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन दिया गया मन की शांति अवस्था, शांत अवस्था दिया गया है, और मन की संतुलित अवस्था या फिर मन का परिवर्तन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। तो वृत्ति जो शब्द है उसका अर्थ हो जाएगा मन की संतुलित अवस्था, ठीक है। और लास्ट में दिया गया है क्वेश्चन नंबर 240, इस पे है चित्र प्रदर्शनम, अ, उल्लेख करता है मन की प्रशांत अवस्था को, मन की परमानंद अवस्था को, एक बीमार मन को या फिर एक स्वस्थ मन को। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, एक स्वस्थ मन को करता है, ठीक है। तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोग के हो चुके हैं और जिनको पीडीएफ चाहिए वो मुझे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। और पे मैंने बता ही दिया था कितना पे करना है आपको, मैं पूरा एक बार फिर से डिटेल बता दे रहा हूँ। ये हमारा ये हो गया और प्लस सिक्सटी रुपीज़ आपको पे करनी है, जिस पे से आपको मिलेंगे वन नाइन्टी टू पेजेस, ठीक है। अलग अलग पार्ट्स में मैं डिवाइड करूँगा, चार पार्ट्स इस पे मिलेंगे, forty eight, forty eight, forty eight और ये 48, ठीक है। पार्ट फर्स्ट मतलब paper first, paper second, paper third और पेपर फोर्थ के अलग अलग 48, 48 पेजेस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। जिस पे आपको क्वेश्चंस मिल रहे हैं 1748 क्वेश्चंस ओवरऑल जितने भी इस पे हैं पूरे पूरे हैं, ठीक है। पीडीएफ की क्वालिटी अच्छी है और आपको बिल्कुल हर एक पेज बिल्कुल क्लीन दिखेगा जैसे इस पे रहता है।
ठीक है। तो ये छोटी सी बात है, जिसको चाहिए वो मुझे मैसेज करके स्क्रीनशॉट भेज के गूगल पे कर दे, कोई भी पे यूज़ कर सकता है, गूगल पे, फ़ोन पे, और अदर कोई है तो अदर से कर दे, कोई दिक्कत नहीं है उस पर, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।